चलिए, welcome to the Fluent Physics tuition centre. ये एलेवेंथ का बैच है, ठीक है ना, एलेवेंथ क्लास है। अब वो भी कौन है, HINDI MEDIUM। और जितने भी बच्चे वीडियो देखते हैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और शेयर कीजिए। शेयर इसलिए बोल रहे हैं करने के लिए कि जो कि <clears throat> गरीब बच्चे हैं जो भागलपुर नहीं आ पाते हैं, दूर दराज में, गांव देहात में, एकदम बहुत दूर में, ऐसा जगह जहाँ नेटवर्क काम नहीं करता है, तो वहाँ कोई फ़ायदा नहीं देखने से। नेटवर्क नहीं काम करेगा तो मोबाइल से कैसे दिखेगा वीडियो। तो जहाँ तक नेटवर्क काम करता है वहाँ तक के बच्चे बच्चियाँ तक ये पहुँच जाए। कल एक हमारे स्टूडेंट सुपौल से फ़ोन किए थे और बहुत खुश थे कि सर आप ही के नोट्स हम पढ़ा रहे हैं और आप ही का एहसान है, लेकिन बैड लक है कि बेचारा का एक नंबर के लिए B.Sc का टीचर मिस कर गया, लेकिन कोई बात नहीं, हो जाएगा, फिर बहाली निकल रहा है, आज ही निकलने वाला है, नहीं तो कल निकलेगा, फिर हो जाएगा उसमें, तो कोई बात नहीं है। <clears throat> कल हम <clears throat> कल हम बताए थे मैकेनिकल एनर्जी के प्रकार, बताए थे ना कल। मैकेनिकल यांत्रिक ऊर्जा के प्रकार दो प्रकार का लिखाए थे। पहला नंबर क्या था बेटा, काइनेटिक एनर्जी। सेकेंड नंबर क्या था बेटा, पोटेंशियल एनर्जी। ठीक है, एनर्जी का मैकेनिकल एनर्जी कितने प्रकार का बताए, दो प्रकार का। सब बच्चे बोलिए, पहला नंबर, दूसरा नंबर। अब काइनेटिक एनर्जी का परिभाषा हम लोग लिखेंगे, इसका परिभाषा क्या होगा सुनेगा ध्यान से। काइनेटिक एनर्जी लिख के डैश दीजिए फटाफट जल्दी से। काइनेटिक एनर्जी लिख के डैश दीजिएगा।
अरे एब्सेंट है ना, क्या नाम उसका है, बाबू का नाम, पापा क्या नाम क्या है उसके पापा का? अच्छा हाँ, नया चक केदार बाबू की बेटी रश्मि एब्सेंट आज है, गौरज के नया चक। चलिए सुनिए, एक मिनट यहाँ ध्यान से देखिएगा। काइनेटिक एनर्जी का परिभाषा सुनना है बेटा, एक मिनट खाली मने मन दोहराइएगा। इसका परिभाषा हो जाएगा <clears throat> किसी ऑब्जेक्ट के गति के कारण, किसी ऑब्जेक्ट के गति के कारण उत्पन्न एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। जैसे दौड़ रहा है, दौड़ता हुआ बालक, एनर्जी हो रहा है काइनेटिक एनर्जी। गाड़ी गति में है, एनर्जी हो रहा है काइनेटिक एनर्जी। पंखा घूम रही है, एनर्जी, हाथ डालोगे हाथ तोड़ देगा रे, काइनेटिक एनर्जी। बस में है। अब परिभाषा फिर से सुनो, <clears throat> किसी ऑब्जेक्ट की गति के कारण उत्पन्न एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। याद हो गया? इसे प्रायः के ई किससे सूचित करेंगे बेटा? के ई या किससे? ई से सूचित किया जाता है। ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है बेटा, फार्मूला ऑफ काइनेटिक एनर्जी। कहीं कहीं पर के भी मिलेगा, ठीक है ना, कोई कोई किताब के भी दिखा दिया है, फिर वहां पर आप कंफ्यूज कर जाइएगा। अब इसका फॉर्मूला होता है बेटा काइनेटिक एनर्जी का, के ई बराबर होता है बेटा half M V square, half M V square, where जहां एम क्या है बेटा, mass of an object. Hindi क्या हो जाए, सुनिए, ये HINDI MEDIUM बैच है लेकिन फिर भी HINDI MEDIUM बच्चे को कम से कम इतना सा इंग्लिश सीखना ही है। इलेवंथ में इतना सा इंग्लिश सीख लीजिएगा तो ट्वेल्व में आपको हल्का सा ही प्रॉब्लम नहीं होगा। हम बार बार ये चीज़ रिपीट कर रहे हैं। इलेवंथ जिसको कि थोड़ा सा मुश्किल लगता है, ये बात सत्य है, but when you will enter in the twelve class then you will be comfortable, बहुत आरामदायक अपने आप को महसूस करेंगे, बहुत आराम मिलेगा आपको।
ठीक है। लेकिन एलेवेंथ में अगर किसी को लग गया अप डाउन, आया सनम गया सनम वाला हाल हो गया कि आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं, क्लास का कोई महत्व नहीं है, ट्वेल्व में बैठ के रो दीजिएगा। ये बार बार हम एक चीज़ बता रहे हैं, आप बेटा पहली बार पढ़ रहे हो, हमारा पहला बार नहीं है। अनुभव एगो चीज़ होता है बेटा, याद रखना है। <clears throat> इसीलिए जो HINDI MEDIUM के बच्चे हैं तो कम से कम इतना से इंग्लिश, हाँ ये बात है कि मैं इंग्लिश का इसका हिंदी बोल दूंगा, इसका हिंदी हो जाएगा वस्तु का द्रव्यमान, ठीक है ना। भी हो जाएगा बेटा वेलोसिटी ऑफ एन ऑब्जेक्ट, वस्तु का वेग, ठीक है ना। और के ही हो जाएगा क्या बेटा बोलो तो काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी बोले तो क्या बेटा, गतिज ऊर्जा। सही है, कोई दिक्कत किसी को? क्लियर है? ये भी लिखना नहीं बेटा, पहले परिभाषा उसके बाद लिखेंगे, बहुत अभी आगे लिखाना है, अभी नहीं लिखना है। लिखिए फटाफट जल्दी से। देखिए, किसी ऑब्जेक्ट के गति के कारण, किसी ऑब्जेक्ट के गति के कारण उत्पन्न एनर्जी को, सलमा एनर्जी का स्पेलिंग सुधारो, उत्पन्न एनर्जी को काइनेटिक एनर्जी कहते हैं।
लिखा काइनेटिक, लिखिएगा लगातार। काइनेटिक एनर्जी को प्रायः, काइनेटिक एनर्जी को प्रायः के ई या ई या के से सूचित किया जाता है। काइनेटिक एनर्जी को प्रायः के ई या ई या के से सूचित किया जाता है। स्टार देखिए फटाफट चार पॉइंट लिखिएगा। इसका एसआई यूनिट जूल होता है। देखिए ट्वेल्व में, ट्वेल्व का आज क्रैश कोर्स चालू हो जाएगा, तो जो भी आपके जान पहचान के बच्चे बच्चियां होंगे जो पढ़ना चाहते हैं, क्रैश कोर्स में ज्वाइन करना चाहते हैं, दो टाइम है बेटा, सुबह दस से ग्यारह और शाम में छः से सात। तो जिसमें मौका मिले उसमें उसको बोल दीजिएगा ज्वाइन कर लेंगे। ट्वेल्व का क्रैश कोर्स आज से चालू हो रहा है, ठीक है। लिखिए इसका एसआई यूनिट जूल होता है। जूल का स्पेलिंग मिला लीजिएगा। इसका एसआई यूनिट जूल होता है। अच्छा ये याद है ना, एक जूल बराबर एक किलोग्राम मीटर, एक और हाँ एक किलोग्राम मीटर स्क्वायर, सही है ना। फिर सुन, मैं बार बार पूछता हूं, आप गलती जवाब देते हो। मैंने पूछा एक जूल बराबर, तो तुरंत ten to the power seven अर्ग निकल जाता है। मैंने क्या बोला कि जब आपसे पूछेंगे एक जूल बराबर कितना अर्ग, तब बोलना है ten to the power seven. मैंने क्या पूछा, सिर्फ एक जूल बराबर, क्या बोलिएगा, एक न्यूटन मीटर या एक किलोग्राम, सही है ना। <clears throat> चलिए स्टार देखिए, इसका ऐसा जूल होता है तो लिखाना कोई जरूरी नहीं है। लिखिए सीजीएस सिस्टम में इसका यूनिट अर्ग होता है। सीजीएस सिस्टम में इसका यूनिट अर्ग होता है।
सीजीएस सिस्टम में इसका यूनिट अर्ग होता है। फिर स्टार को लिखिएगा, यह एक अदिश राशि है, यह एक अदिश राशि है। फिर स्टार देके लिखिएगा, इसका बीमा सूत्र क्या, हाँ, M one L two T minus two. इसका बीमा सूत्र एम ए, इसका बीमा सूत्र M one L two T minus two होता है। फिर स्टार देके लिखिएगा, काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला सूत्र, स्टार देके लिखना है काइनेटिक एनर्जी का सूत्र, फार्मूला लिखना है बेटा। देखिए फर्स्ट पेपर में एक और ग्रेविटेशन चैप्टर बचा हुआ है, रोटेशनल का थोड़ा पार्ट पढ़ा दिया आपको, एक और ग्रेविटेशन बचा हुआ है, फर्स्ट खत्म हो जाएगा। उम्मीद है कि ये महीना तक में या शुरू दिसंबर में फर्स्ट लगभग समाप्त हो जाएगा। सेकंड स्टार्ट कर देंगे तुरंत। N.C.E.R.T. दो किताब है, भाग एक भाग दो, भाग एक समाप्त हो जाएगा। स्टार दे के लिखेगा फिर नहीं फॉर्मूला लिखा, ये सब उतार लिया यहाँ से, यहाँ आए <clears throat> बता ना, प्रूफ करेंगे इसको तो अभी तुरंत, तो इसको अभी तुरंत प्रूफ करना है। PHYSICS में बेटा जितना फार्मूला जितना फिगर बढ़िया से फर्स्ट से फार्मूला फर्स्ट से फिगर तब फर्स्ट से फर्स्ट, क्यों बुझना है। आ PHYSICS में फर्स्ट से फार्मूला नहीं आ फर्स्ट से फिगर नहीं तब फर्स्ट से फेल, याद रखिएगा। बिना फिगर फार्मूला के PHYSICS संभव नहीं है। रटना तो है ही नहीं बेटा, रटने वाले छात्र सिर्फ पास करेंगे, टॉप नहीं करेंगे। कितना क्वेश्चन रटिएगा, एक ही क्वेश्चन नहीं है, बहुत क्वेश्चन है बेटा। एक दो रहता चलो हम भी कहते रट जाओ, लेकिन बेटा ऐसा कम से कम लॉन्ग क्वेश्चन मिलेगा पंद्रह बीस पच्चीस गो, शॉर्ट क्वेश्चन अढ़ाई सौ तीन सौ मिलेगा, कितना रटिएगा। सीखना है, समझना है, जैसे सीखिएगा समझिएगा, सोचने की शक्ति आपके अपने आप बढ़ जाएगी। एग्जाम में आप अपने आप लिख देंगे।
उतार लिया, इसको प्रूफ करके दिखाएंगे अभी तुरंत। कौन प्रूफ करेंगे आप लोग? आइए, ओम करेगा, आइए स्लाइड कर दें। अगर आपसे पूछा जाए जूल और अर्ग में रिलेशन, फिर सुनिएगा, अगर आपसे पूछा जाए जूल और अर्ग में रिलेशन, तो एक जूल बराबर कितना बोलिएगा? मैंने क्या पूछा? जूल और अर्ग में रिलेशन, <clears throat> तो एक जूल बराबर कितना अर्ग, एक अर्ग बराबर कितना जूल? आए चलिए आई प्रूफ कर रहा हूं, ये सब ध्यान से देखो बोर्ड पर देखिए। अच्छा सुनिए, कोई भी ऑब्जेक्ट, जैसे मान लीजिए आप ही को बोलेंगे दौड़ो, तो पहले तुम किस में रहता, रेस्ट में कि मोशन में? रेस्ट में अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका कौन सा वेलोसिटी जीरो का, इनिशियल या फाइनल? आ लड़कियां सब ने, भतुरिया की लड़की नहीं बोल रही है, सिंपू सब नहीं बोल रही है, सिंपू सब थोड़ा नाम ले लियो रिकॉर्डिंग में। अब अब सुन तो मैं कहते हो कि आगे बेटी नहीं बोली इसने का, <clears throat> नहीं बोल रही है। फिर सुनो, यदि आपसे पूछा, क्या पूछ रहे थे? हाँ, आ? यदि फिर आपसे पूछा जाए कि ए सुनना, ठीक है बेटा, गर्मी ज़्यादा नहीं है अभी, गर्मी आपको लगेगा क्योंकि सब जवान होते जा रहे हैं, ठीक है। तो बेटा यही तो है, इसी उम्र में गर्मी बर्दाश्त करना है, और जो बर्दाश्त कर लिया भविष्य में उसका एकदम फिक्स है, कुछ ना अच्छा ना अच्छा नौकरी करेगा, ठीक है। सुन ध्यान से, ऐसा नहीं रिकॉर्डिंग ऑफ करके नहीं बोल रहे हैं, रिकॉर्डिंग ऑन है, आप सुन भी सकते हैं। जितना बात हम बोलते हैं, अगर आप लोग वीडियो सुनते होंगे टोटल सुनेगा, स्किप करके नहीं सुनिएगा, यानी कि बढ़ा बढ़ा के कोई फायदा नहीं होगा सुनने से। इससे ज़्यादा रिकॉर्डिंग नहीं होता है, पैंतीस चालीस मिनट ही रिकॉर्डिंग हो पाता है, पच्चीस मिनट बीस मिनट। जितना देर पढ़ाते हैं, कभी कभी पूछने वाला रिकॉर्डिंग नहीं करते हैं, लेकिन कभी कभी कर देते हैं। सुनिए, आई पूछ रहा था यू आपसे कि कोई भी ऑब्जेक्ट दौड़ना स्टार्ट करता है तो पहले वो किस अवस्था में रहता है? <clears throat> रेस्ट में। तो रेस्ट में रहता है, उसको कौन सा वेलोसिटी जीरो का, इनिशियल या फाइनल? इनिशियल का सिंबल यू या भी, आ? जानते हैं ना? चल बेटा भारी गुड।
प्रूफ कर रहे हैं, ठीक है, प्रूफ शुरू हो गया, ध्यान देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। फ्रॉम इक्वेशन, बातचीत नहीं बाबू, इक्वेशन ऑफ मोशन, बातचीत नहीं कीजिए, बातचीत कीजिएगा उसको खड़ा करके क्वेश्चन पूछना शुरू कर देंगे। ऐसे नहीं पूछेंगे, यहाँ पे स्टेज पे लाएंगे उसको क्वेश्चन पूछेंगे, रिकॉर्डिंग उसका शुरू होगा, ठीक है, तब पूछेंगे उससे, जवाब दीजिएगा तो थैंक यू थैंक यू बोलते जाएंगे, नहीं जवाब दीजिएगा तो बेइज्जत करते जाएंगे। ऐसा ऐसा बात बोलेंगे कि बेटा पसीना से तो नहीं पेट भीगेगा, समझ रहे हैं कैसे भीग जाएगा। चलिए, गति के समीकरण से, गति का तीसरा समीकरण, गति का क्या समीकरण पढ़ाए रे? आ क्या समीकरण? तीन। कुछ बच्चा उंगली देके चार बोल दिया था, ठीक है। आपका टेस्ट लेने के लिए, आपका साइकोलॉजिकल जांच करने के लिए मैं ऐसे बोलते रहता हूं कभी कभी, ताकि हमको यह देखना है आप खाली देख देख के बोलते हैं कि सही में आप जानते हैं। बात समझे कि नहीं? जो नहीं जानता होगा चार देखा चार, भाई चौथा हम कब पढ़ाए हैं? ये भी तो, ये आप पढ़े तो कब पढ़ लिए, ये भी पूछेंगे आपसे। हाँ ठीक है बेटा, हवा आएगा, बाहरों तो नहीं मजा लेना जरूरी है ना रहा हैं? सुनिए, गति का क्या समीकरण? पहला समीकरण कौन है? V बराबर, दूसरा बोलेंगे S बराबर यू टी प्लस, तीसरा we square बराबर यू स्क्वायर प्लस, सही है ना? देख बेटा, क्लास में अगर टनाटन जवाब देवा तो एकदम होठों पर याद है। तो तीसरा समीकरण देखिएगा, देखिए एक बच्चे बोल रहे हैं कि रे गति का तो तीन नियम हुई रे, फर्स्ट लॉ सेकेंड लॉ। मैंने गति का समीकरण पूछा, तो गति का समीकरण अलग है, गति का नियम अलग है। गति का नियम प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम। अब मैंने गति का समीकरण पूछा, फर्स्ट समीकरण, सेकंड, थर्ड। समीकरण में फार्मूला इक्वेशन आता है और नियम में सिर्फ स्टेटमेंट भाषा आता है। तो गति का समीकरण, गति का नियम, दोनों अलग अलग चीजें होती है, ठीक है। तो गति का समीकरण क्या होता है बेटा? तीसरा नंबर बोलो तो वी स्क्वायर बराबर सही है ना। अब देखिए हियर, यहाँ पर ये पता है भी को क्या बोलते हैं, इनिशियल की फाइनल, यू को ए एस विस्थापन होता है ना। फिर सुनिएगा अब बेटा, यहाँ ध्यान देना है, हियर यू बराबर जीरो, क्यों जीरो होगा? कोई भी ऑब्जेक्ट पहले किस अवस्था में रहता है? रेस्ट में रहता है, रेस्ट में रहता है ना। कोई भी ऑब्जेक्ट पहले किस अवस्था में रहता है? रेस्ट में रहता है। यहाँ देखिए रेस्ट में रहता है तो किसका मान जीरो हो जाएगा? यू का मान जीरो होगा। अगर यू बराबर जीरो रख देंगे इक्वेशन फर्स्ट में, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, समीकरण फर्स्ट में क्या हो जाएगा? भी स्क्वायर बराबर जीरो का स्क्वायर प्लस क्या टू एस, तो भी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा बोलिए तो टू एस। अगर इससे हम ए निकालना चाहेंगे, ए ये इधर गुना में के भाग में, इधर अगर किस में आ जाएगा भाग में, और ए बराबर क्या हो जाएगा V square by two S. ये पच्चीस ने पढ़ी है एस के टू इंटू एस, इक्वेशन हो गया कितना सेकेंड। कोई दिक्कत यहाँ था किसी को? देखिए अगर किसी बच्चे के मन में किसी प्रकार का सवाल है, कोई कंफ्यूजन है, क्योंकि हमको लग रहा है कि बच्चे को देख के लग रहा है कि वो कंफ्यूज कर गया है, या तो कहीं कुछ पढ़ा होगा या कोई सर गलत पढ़ा दिए होंगे। गति का जो तीनों समीकरण बताए तीनों ऑर्डर में है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उल्टा पुल्टा नहीं है। पहला भी बराबर यू प्लस ए टी है, फिर बोल रहे हैं रिकॉर्डेड वीडियो रहेगा, आप सुन भी सकते हैं। दूसरा है एस बराबर U T plus half A T square, और तीसरा है V square U square plus two S. कोई कोई टीचर क्या करते हैं, गलत पढ़ा देते हैं, उल्टा पुल्टा लिख देते हैं। तो बेटा अगर उल्टा पुल्टा लिख दिए हैं तो आपका समस्या है। मैं जितनी बातें बोल रहा हूँ सारा चीज़ रिकॉर्ड होता है, आप किताब से, कहीं मोबाइल से, कहीं से भी देख सकते हैं, कहीं से भी पढ़ सकते हैं। तीसरा नंबर, मैंने देखा था बहुत टीचर को कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मात्रक, बहुत टीचर ऐसे पढ़ाते हैं, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मात्रक मैंने कहीं वेबर नहीं पढ़ा, मैं नहीं पढ़ा हूँ, लेकिन कोई टीचर क्या है लिखाते हैं, अब लिखा तो कहीं पढ़े होंगे, लेकिन एग्जाम में वेबर ऑप्शन ही नहीं आता है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स अगर आता है तो उसमें वेबर ऑप्शन नहीं रहेगा, तो फिर उसमें दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, ये सब परेशानी होती है, तो इन सब परेशानी का सामना करना पड़ जाता है। ठीक है, तो बेटा मैं जो बताता हूँ हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए, निश्चित रहिए। मैं सेल्फ स्टडी बहुत ज़्यादा करता हूँ, बहुत ज़्यादा, और वही चीज़ हम कहते हैं कि आपको भी सेल्फ स्टडी कीजिए। जो पढ़ाएं घर पे जाके वीडियो को एक बार ध्यान से सुनिए, दो बार सुनिए, तीन बार सुनिए, और उसके बाद उसको लिखिए। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा। अब देखिए नाउ वर्क डन।
वर्क डन का मतलब हो गया किया गया कार्य। वर्क का फॉर्मूला पढ़ाए हैं, बल बरा कार्य बराबर बल गुने विस्थापन, पढ़ाए कि नहीं पढ़ाए हैं? इसी में एक चीज और बता दें, W बराबर एक चीज और पढ़े होंगे, फोर्स बराबर क्या पढ़ाए रे, नहीं पढ़े हैं? F बराबर एम ए, तो F के जगह पे क्या लिख देंगे, एम ए इंटू क्या, S, इक्वेशन नंबर क्या, थर्ड। कोई दिक्कत किसी को? अब क्या करेंगे बेटा, जो सके ए रुकन बाप रे छापने में बौला है, कहीं जबे की हाँ नहीं ना, रुकन तो छटपटा ना। अब देखिए नाम बोली दिया, नाम बोली उतार लो छे खाली छापी छे, नाम बता दियो रिकॉर्डिंग में नहीं ना, हाँ छाप नहीं खाली नाम बोली देबो तोरा चाचा के बड़ा पाँच गो सर, चाचा मैं जरूर कर भेज दूँ, देखो तोरा बेटी खाली उतारे छा। अब सेकेंड का मान किस में रख देंगे, किसके जगह पर, ए के जगह पर। क्या लिखेंगे बेटा बोलिए तो, यूजिंग, नहीं ये लिखेगा तब ना, यूजिंग इक्वेशन किसको, सेकेंड को, किसमें बेटा, इन इक्वेशन थर्ड। इसका मतलब समझ में आ गया क्या हो गया इसका हिंदी, इसका हिंदी क्या हो जाएगा, दो का मान किस में रखेंगे, तीन में, किसके जगह पर, ए के जगह पर ना। तो W बराबर क्या हो जाएगा बेटा बोलो तो, एम ए का मान कितना निकाला, V square by two into S गुना एस, एस एस कैंसिल हो गया, तो W बराबर क्या हो जाएगा बेटा, M V square by equation कितना गया बेटा। अब यहाँ पर एक लाइन भाषा लिखाएंगे कि यह वर्क ऑब्जेक्ट में गतिज ऊर्जा के रूप में निहित है। यह वर्क ऑब्जेक्ट में किस रूप में निहित है, गतिज ऊर्जा के रूप में। यानी कि यहाँ पर एक दो लाइन भाषा लिखाएंगे, तो इसलिए W बराबर क्या हो जाएगा बेटा, काइनेटिक एनर्जी। इसलिए फ्रॉम इक्वेशन फोर समीकरण चार को लिखेंगे, काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या हो जाएगा, M V square by two, इसको अलग अलग अगर लिखिएगा तो के ई बराबर क्या हो जाएगा बेटा, हाफ एम वी का स्क्वायर। प्रूव, ठीक है ना। चलिए फटाफट जल्दी उतारना शुरू कीजिए, चलिए उतारना शुरू कीजिए जल्दी से, योर टाइम शुरू है।
देखिए टीचर लोग, ए लड़का रे गौरा चुकी सन ऑफ मोहनदास, हाथ से तो पहले वो रबड़ निकालो तो वो क्या चीज़ है। अब गधा को दिन टिकली सिंदूर लगा के चलो यहाँ है ना, सब साथ में लेके यहाँ। वास्तुशास्त्र में सब दोष है, मत पहनियो, सब नुकसान करेगा, निगेटिव एनर्जी आपके बॉडी पे काम करेगा। मेटल अपने बॉडी पे रखिए वो ठीक है, मेटल रख सकते हैं। सेलेक्ट कर दें, ठीक है। हाँ उतारना क्या करिए।